और इधर jammu kashmir के उधमपुर में महज 8 घंटे में दो बसों में दो धमाके हुए हैं। दोनों बसों के धमाके के बारे में जो जानकारी आ रही है वो बेहद चिंताजनक है। दोनों धमाकों के लिए ऐसी बसों को चुना गया है जो खाली थी, लेकिन धमाकों की टाइमिंग से सुरक्षा एजेंसियां चौकन्ना हैं, क्योंकि 4 अक्टूबर को गृह मंत्री अमित शाह jammu kashmir के 2 दिन के दौरे पर जा रहे हैं।
8 घंटे में दो बम धमाके। धमाका छोटा लेकिन मैसेज बड़ा। ये धमाका कुछ कहता है। सीसीटीवी में कैद ब्लास्ट का ये वीडियो देखकर jammu kashmir से लेकर दिल्ली तक की सुरक्षा एजेंसियों में हड़कंप मच गया है। पेट्रोल पंप पर बस खड़ी है, तब तक अचानक बस के अगले हिस्से में ब्लास्ट होता है। बस का अगला हिस्सा चकनाचूर हो जाता है। पास खड़ी दूसरी गाड़ी को भी नुकसान पहुंचता है। घटना की सूचना मिलते ही सुरक्षा एजेंसियां मौके पर पहुंचती हैं। जांच शुरू होती है कि ठीक 8 घंटे बाद उधमपुर में ही दूसरी बस में विस्फोट हो जाता है। तरीका ठीक वही जैसे पहले बस में विस्फोट किया गया था, उसी तरह से दूसरी बस को भी निशाने पर लिया गया। बसों में धमाके के वक्त कोई भी मुसाफिर वहां मौजूद नहीं था। jammu kashmir के उधमपुर में ये धमाके ऐसे वक्त पर हुए हैं जब सिर्फ 6 दिनों बाद देश के गृहमंत्री अमित शाह 2 दिनों के jammu kashmir दौरे पर जाने वाले हैं। देश के गृह मंत्री के jammu kashmir दौरे से सिर्फ 6 दिन पहले एक के बाद एक दो धमाकों से उधमपुर में हड़कंप मच गया है। पहला धमाका बुधवार रात सेना की चौकी के पास रात करीब 10:45 पर पेट्रोल पंप के पास खड़ी बस में हुआ। अभी इस धमाके की जांच में सुरक्षा एजेंसियां लगी हुई थीं कि गुरुवार सुबह करीब 6 बजे पहले धमाके के महज 8 घंटे बाद ही उधमपुर का बस स्टैंड दहल उठा। धमाके के तुरंत बाद बस स्टैंड पर खड़ी और भी बसों की जांच शुरू कर दी गई कि कहीं दूसरी बसों में भी तो बम नहीं है। दोनों धमाकों को अंजाम तक पहुंचाने का तरीका बिल्कुल एक जैसा था। एडीजीपी मुकेश सिंह ने दोनों धमाकों में टाइमर की संभावना जताई है।
स्टिकी बॉम्ब्स होने की संभावना है।
ब्लास्ट की टाइमिंग को देखकर सुरक्षा एजेंसियां सतर्क हो गई हैं, क्योंकि 4 अक्टूबर को अमित शाह jammu kashmir के दौरे पर जाने वाले हैं और इसके तुरंत पहले एक के बाद एक दो ब्लास्ट ने सुरक्षा एजेंसियों के कान खड़े कर दिए हैं। ब्लास्ट की खबर मिलते ही एनआईए ने भी jammu kashmir पुलिस से घटना की पूरी रिपोर्ट मांगी है। गृह मंत्रालय को भी रिपोर्ट जल्द से जल्द सौंपी जाएगी। ब्लास्ट के बाद पूरे इलाके को सुरक्षा एजेंसियों ने घेर कर छानबीन शुरू कर दी है। राहत की बात यह रही कि विस्फोट की वजह से पेट्रोल पंप को कोई नुकसान नहीं हुआ। अगर आग पेट्रोल पंप तक पहुंच जाती तो बड़ा खतरा हो सकता था। धमाके के बाद बस का एक हिस्सा उड़ गया और पास में खड़ी एक और बस में भी नुकसान पहुंचा।
देखिए, धमाका तो ज़ोरदार था ही। आप देखिए, इसमें जो है दो बंदे इंजर्ड भी हुए हैं और साथ में जो गाड़ियाँ और भी यहाँ पर खड़ी हैं, एक दो गाड़ियाँ, उनको भी डैमेज हुआ है।
रात में हुए धमाके में कंडक्टर समेत 2 लोग घायल हुए थे, जिन्हें जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया। कुछ घंटे पहले ही पुंछ में एक महिला को 4 किलो आईईडी के साथ पकड़ा गया था। एक के बाद एक हुए 2 धमाकों को सुरक्षा एजेंसियां आतंकी साजिश मानकर चल रही हैं। धमाके के बाद पुलिस हर एक एंगल की जांच कर रही है। फिलहाल घटनास्थल के पास सेना, सीआरपीएफ और पुलिस की तैनाती कर दी गई है।
और अब देखिए बाढ़, बारिश और तूफान से जुड़ी हुई 10 बड़ी खबरें। अमेरिका के फ्लोरिडा में आए चक्रवाती